ओम स्री गने साय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 फरवरी सौंबार के रासी फलक के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपोन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चैनी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए सौमबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजटेव रहने वाला है दोस्तो आज आपके उच्छ इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती है अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साथी साथ आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोडने के लिए आपके पास पूरी उरजा और सेन सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार्रे आसानी से बनते चले जाएंगे जिस से आपकी आर्थिक इस्तितियां भेतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवड़तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता है दोस्तो आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परन्तु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्याओं भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से सम्बंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरित दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ इसाथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने कोई अपॉइंटमेंट या अन्य क्याई महत्पून चीजे के भूलने की भी आज संभवना बन सकती हैं दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कार्ने में जूटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्यता परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मानसिक रूप से धकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका असर रिस्तो पर पड़ सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली है दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परन्तु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंध आज मदुर होने की संभवना पाई जाती है सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नई रिलेशनसिप है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गती विद्यों में परिशानिया आ सकती है लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी करेचेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आपकर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी घुसकबरी आज प्राप्त हो सकती है विध्यार्टियों के लिए समय अच्छा है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महत्पूर सावित होगा और आप परिवारिक समपत्ति प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूफ से ध्यान देने की जवर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाही नहीं करनी आज आपको अपनी सिहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्यहान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वाहन चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश रुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपने श्रद्धा के नुशार अपने सामर्थ के नुशार किसी ज़ुत मंद को कुछ न कुछ अनका दान आप भगवान भुलेनात का इसमराण करते हुए अवश्य करें या दोस्तों ऐसा करने मातर से ही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुबव फलोक के प्राप्ती होंगी और भगवान भुलेनात के आशिरवाद से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्छी दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेनात तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद